Hi, motion in a plane यानी kinematics 2D, इसमें हम लोग पढ़ रहे हैं projectile motion. आज एक शानदार ट्रिक से स्टार्ट करता हूं। देखो, आज का क्लास स्टार्ट करने से पहले ये कुछ मोटिवेशनल क्वेट्स देख लो, काम आएगा। क्या लिखा हुआ है? सक्सेस की सबसे खास बात है कि वो मेहनत करने वालों पर फिदा हो जाती है। तो क्या तुम भी सफल होना चाहते हो? यस, तो जरूर फिदा हो जाएगी सक्सेस तुम पे। तो आज से निर्णय लो कुछ डिफरेंट करने का। स्टार्ट करता हूं, देखो इस ट्रिक से स्टार्ट करते हैं आज का शानदार लेक्चर। क्या है ये, ध्यान से देखो। तीन बॉडी है और तीनों बॉडी को यहां से फेंका गया है। एक बॉडी को यूं फेंका गया, दूसरे बॉडी को यूं फेंका गया और तीसरे बॉडी को यूं फेंका गया। यहां ये नहीं दिया हुआ है कि किसका स्पीड ज्यादा है और किसका कम है, लेकिन हाँ इसमें एक चीज दिया हुआ है कि तीनों का Maximumheight के बारे में क्या कहते हो। तीनों के Maximumheight के बारे में तुझे क्या कहना है? देखने से ही लग रहा है, हम्म, देखने से ही लग रहा है कि तीनों का Maximumheight सेम है। तीनों का, जैसे इसका Maximumheight, पहला वाला का Maximumheight ये है, यानी ई वाला का, हाँ, बिचला वाला का Maximumheight ये है और इस ई वाला का Maximumheight ये है, यानी ये वाला, ये वाला पार्ट है। ठीक, सबको अलग कलर से कर देते हैं। बिचला वाला का ये है पाथ, तो इसका Maximumheight ये है और इसका Maximumheight ये, उसको व्हाइट से ही रहने देते हैं। तो यानी तीनों केस में Maximumheight बराबर है, लेकिन इसके स्पीड का पता नहीं है। तो कॉन्सेप्ट थोड़ा सा देखते हैं। इसमें सवाल पूछेगा कि इसका timeofflight ज्यादा होगा, इस तरह का क्वेश्चन पूछेगा। रेंज तो देख ही रहे हैं किसका ज्यादा है, हाइट सबका सेम है, तो फंडा समझते हैं। जो पूछना होगा पूछे, कॉन्सेप्ट अगर क्लियर रहेगा तो सब बना देंगे हम लोग। एच का फॉर्मूला क्या होता है, देखो एच का फॉर्मूला होता है u y square divided by two g. यहां पर एच के बारे में क्या देख रहे हो, एच सबके लिए सेम, एच सबके लिए है सेम, जब ये सबके लिए एक ही है तो इसका मतलब ये सबके लिए एक ही होगा, सेम होगा। ये बात क्लियर हो गया। जब एच सबका सेम होगा तो सबका यू वाई सेम होगा, और सबका यू वाई सेम होगा तो टाइमofflight क्या होता है? timeofflight होता है two into U Y by G. तो ये अगर सबका सेम है तो तीनों केस में timeofflight भी हो जाएगा सेम। यानी जब तीनों का Maximumheight बराबर होगा तो तीनों का यू वाई भी बराबर होगा, तो तीनों का timeofflight भी बराबर होगा। तो अब प्रश्न उठता है कि किसका यूएक्स ज्यादा होगा, तो यूएक्स इधर ले लेते हैं, यूएक्स इधर ले लेते हैं। रेंज लिखेंगे तो क्लियर हो जाएगा। देखो अगर रेंज की बात करें, रेंज, तो रेंज बराबर फार्मूला क्या होता है, two into U X into U Y by G होता है। वेरी गुड। अब यहां देखो यू वाई तो सबका सेम है, तो इसका मतलब ये हुआ कि जिसका रेंज ज्यादा होगा उसका यूएक्स सबसे ज्यादा। तो ये देखो येलो वाले का, येलो वाले का रेंज, रेंज मतलब ये दूरी, येलो वाले का रेंज सबसे ज्यादा है, तो इसका मतलब येलो वाले का यूएक्स सबसे ज्यादा होगा। आ, ये देखो व्हाइट वाले का रेंज सबसे कम है इन तीनों में, तो व्हाइट वाले का यूएक्स, यानी ये कम तो ये कम ना, हाँ, तो व्हाइट वाले का यूएक्स सबसे कम रहेगा। तो इस तरह के सवाल को इस तरह से देखना है, कॉन्सेप्ट क्लियर होगा तो कोई भी सवाल बनेगा। हम्म। तो आज का जो लेक्चर होगा वो होगा projectile फ्रॉम ए टावर, यानी टावर के ऊपर से फेंकेंगे। दूसरा हॉरिजॉन्टल projectile के बारे में बात करेंगे। Yes, projectile from a tower क्या है देखो ध्यान से। मान लेते हैं ये ग्राउंड है, ठीक, ये है टावर, और टावर में ढेर सारा सीढ़ी बना हुआ है, ठीक से देखोगे सीढ़ी में कर देते हैं थोड़ा डिजाइन, बन गया ना टावर। वेरी गुड। इस टावर के टॉप से जाएंगे और एक बॉडी को फेंक देंगे, इससे एक बॉडी को फेंक देंगे।
यू स्पीड से फेंक देंगे थीटा एंगल पर, कितना एंगल पर, थीटा एंगल पर, तो क्या होगा, तो ई वाला पाथ को फॉलो कर जाएगा, ई वाला पाथ को, ठीक। तो क्वेश्चन में पूछेगा कि बताओ timeofflight क्या होगा और कितना स्पीड से ग्राउंड को हिट करेगा। ये भी पूछ सकता है कि वेलोसिटी या टाइम टी क्या होगा, रेंज पूछेगा, रेंज, ये सब बातें पूछेगा। तो कैसे बनाएंगे, तो timeofflight, Horizintalrange यानी ये वाला रेंज, और कितना स्पीड से ग्राउंड को हिट करेगा, इस तरह की तमाम बातें इसमें पूछ सकता है। तो पहले कॉन्सेप्ट समझ लेते हैं, थोड़ा सा फील ले लेते हैं, उसके बाद तो सवाल दे दनादन बना लेंगे हम लोग। तो क्या करेंगे हम लोग, इधर को हम मान लेते हैं एक्स एक्सिस, इधर को हम लोग मान लेते हैं एक्स एक्सिस और इधर को मान लेते हैं वाई एक्सिस। अब इसका देखो कंपोनेंट तोड़ देते हैं, तो पता है ना motioninaplane is a combination of two one dimensional motion, one motion is along X axis and other motion is along Y axis. तो एक्स एक्सिस के तरफ वेलोसिटी क्या होगा, एक्सेलरेशन क्या होगा, ये सब जान लेते हैं। वाई एक्सिस के तरफ वेलोसिटी क्या होगा इनिशियल, एक्सेलरेशन क्या होगा, ये सब जान लेते हैं। तो ये अगर u वेलोसिटी से ऐसे फेंका गया तो उसका इधर वाला कंपोनेंट कितना होगा, ux बोलते हैं नहीं, तो बराबर क्या होगा, u cos theta, u cos theta। और इधर वाला कंपोनेंट क्या होगा, uy is equal to u sin theta। जैसा कि हम लोग बात करते हैं from concept of projectile motion, ux बराबर यहां पर u cos theta है, uy is equal to यहां पे u sin theta है, a x is equal to a x यानी एक्सेलरेशन अलोंग एक्स एक्सिस वो कितना होगा, वो तो कुछ नहीं होगा। और एक्सेलरेशन अलोंग वाई एक्सिस, जी तो नीचे लग रहा है, वाई एक्सिस ऊपर है, पता है माइनस जी होगा। ठीक, तो सबसे पहले हम लोग निकाल लेते हैं timeofflight. क्या निकाल ले, timeofflight निकाल लेते हैं। तो स्टार्ट कैसे करते हैं, timeofflight के लिए मतलब क्या हुआ, यहां से चलेगा, ए से चल के बी पर आ जाएगा, यानी four A to B, four A to B motion, For A to B motion के लिए वाई डायरेक्शन की बात कर लेते हैं। वाई डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट बराबर फॉर्मूला क्या होगा, एस बराबर U T plus half A Y into T square. Clear है? अब देखो ए से जब बी आएगा तो पता है ना एक्स के तरफ ये गया, एक्स के तरफ ये गया नहीं, और वाई के तरफ ये आया, यही ना हुआ डिस्प्लेसमेंट अलोंग वाई एक्सिस। तो इसका हाइट हम मान लेते हैं एच नॉट, कितना मान लिए, एच नॉट। तो यहां से जब यहां आ जाएगा तो एस वाई बराबर क्या होगा, देखो ये एस एक्स हुआ ये जो कि रेंज के बराबर होगा, और एस वाई हो जाएगा ये, तो ये प्लस में होगा कि माइनस में। देखो ओरिजिन यहां पर है, एक्स एक्सिस इधर है, वाई एक्सिस इधर है, तो ऊपर वाई प्लस में होगा, नीचे वाई माइनस में होगा, इधर एक्स प्लस होगा, इधर वाई माइनस होगा, तो यहां पर एस वाई बराबर माइनस एच नॉट हो जाएगा। ये लगाएंगे तुरंत आंसर बन जाएगा। तो इस तरह के सवाल को याद ही कर लेना, इसका आंसर को याद कर लेना, ये इसका आंसर होगा, याद रखना। timeofflight होगा U Y plus U Y square plus two G H naught under root divided by G. इसको याद कर लेना परमानेंटली, क्योंकि ये डायरेक्ट याद रहेगा तो अच्छा रहेगा, डायरेक्ट याद नहीं रहेगा तो बनाएंगे। तो बनाने में फंडा क्लियर होना जरूरी है। तो ये एस वाई के जगह कितना रख देंगे, माइनस एच नोट रख देते हैं, और यू वाई के जगह रख देते हैं यू वाई ही रख देते हैं ना, बाद में सॉल्व कर लेंगे। U Y into T plus half A Y के जगह minus G into T square. Clear clear. अब इसको दो को देखो, दो को तो सब जगह मल्टीप्लाई कर देते हैं तो माइनस टू एच नॉट हो जाएगा, दो से मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ हो जाएगा टू, दो से गुना हो गया, यहाँ क्या होगा इस तरह से हो जाएगा। अब देखो इसको इस साइड कर लेते हैं, इस साइड करेंगे तो क्या हो जाएगा, जी टी स्क्वायर हो जाएगा। इसको भी इधर कर लेते हैं, इस तरह से हो जाएगा, ये तो इधर है ही, अब बराबर जीरो।
ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन है और तुमको सॉल्व करने आता होगा, नहीं आता है, नहीं आता होगा तो देखो ईमानदारी से व्हाट्सएप पर भेजोगे मैसेज, कॉल भी कर सकते हैं, नंबर होगा, कॉल करोगे, क्या दिक्कत है, मैसेज करोगे, बात करोगे, बात करोगे तो क्लियर हो जाएगी, सारी समस्याएँ दूर हो जाएगी। तो t बराबर क्या होगा, क्वाड्रेटिक को सॉल्व करेंगे तो माइनस बी, माइनस बी, देखो minus b plus minus b square plus minus b square minus four into a into c minus two h naught है, किनारे चला गया है, अड्डे ऐसे ऐसे हो जाएगा, डिवाइडेड बाय टू जी। तो टाइप टी बराबर कितना हो जाएगा, देखो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, टू इंटू यू वाई। अब देखो ये ना दो टू टू जा फोर, फोर यू स्क्वायर अब प्लस चार गुना दो आठ, एट जी एच नॉट और डिवाइडेड बाय टू ए, एक जगह जी है, तो यहाँ से, यहाँ से कॉमन आ जाएगा टू, और टू जब कॉमन आ जाएगा, टू जब कॉमन आ जाएगा, यहाँ से फिलहाल कॉमन बाद में लेते हैं, टू यू वाई होगा। देखो फोर अगर कॉमन लेते हैं यहाँ से, फोर, फोर अगर कॉमन लेंगे इसमें तो यहाँ बच जाएगा यू वाई स्क्वायर। सीखो, गुना भाग सिखा रहा हूँ, आ टू जी एच नॉट हो जाएगा। आ देखो ऐसे रूट है और ऐसे है टू जी। आप देखो इस फोर को बाहर निकालेंगे तो टू आएगा, छोटा छोटा कॉन्सेप्ट क्लियर कर देता हूँ। इसको बाहर निकालेंगे तो टू आएगा और टू यहाँ और यहाँ है, दोनों कॉमन आएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो ये वाला हो जाएगा। इसमें प्लस माइनस दोनों है, सिर्फ प्लस वाला क्यों लिए, अगर यहाँ माइनस लेते तो इससे ज्यादा ये वाला टर्म हो जाता, तो टाइम हो जाता निगेटिव, तो timeofflight निगेटिव नहीं होता है, तो इसलिए प्लस वाला लेना, माइनस वाला को हटा देना है। तो timeofflight का फॉर्मूला समझ में आ गया, बढ़िया से आ गया, वेरी गुड। तो timeofflight इसी प्रकार से निकालेंगे, आगे क्वेश्चन देंगे तो क्लियर हो जाएगा। अब प्रश्न ये उठता है कि कितना स्पीड से ग्राउंड को हिट करेगा। क्या प्रश्न उठता है, कितना स्पीड से ग्राउंड को हिट करेगा। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले ये पता है कि वर्टिकल मोशन अंडर ग्रेविटी में भी हम लोग इसी प्रकार से timeofflight निकालते थे। इधर वाला ऐसे फेंकते थे तो इधर होता था u plus u square और plus two g h naught बटा जी हो जाता था। यू आई के जगह यू रख देता था, नहीं इधर वाला तो इधर वाले से तो कोई मतलब नहीं होता है timeofflight को, इधर वाले से। अगर पूछता कि रेंज कितना होगा, ये, ये रेंज कितना होगा, रेंज असल में क्या है, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है। रेंज क्या है, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस है। एस एक्स है नहीं, एस एक्स बराबर यू एस बराबर U T plus half A T square होता है, तो U X into T plus half A T square, तो ए तो इसका जीरो है तो यही छोड़ देते हैं। तो एस एक्स बराबर आर हुआ और आर बराबर हुआ you x into T, और you x के जगह you cos theta रख देंगे, you x के जगह you cos theta रख देंगे और टाइमofflight अभी जो निकाले हैं वो रख देंगे। तो इस प्रकार से हमारा Horizintalrange आ जाएगा। क्या आ जाएगा, Horizintalrange. इसको ध्यान में रखोगे, ठीक है, ध्यान में रखोगे। नेक्स्ट देखो, उसी फिगर को दोबारा बना दिए हैं। यू इधर था, इधर था you x और इधर था मेरा यू वाई। यू एक्स बराबर you cos theta था और यू वाई बराबर you sine theta था, दोबारा बना दिए। तो हम लोगों को क्या निकालना है कि कितना स्पीड से ग्राउंड को हिट करेगा। एक बात तो पता है ना कि यहाँ का ये मान लेते हैं v है, यहाँ पर भी दो कंपोनेंट होगा, एक होगा we x और एक होगा वी वाई, वाई कंपोनेंट। देख लेते हैं दोनों। देखो v is equal to U plus A T होगा, ए बराबर यहाँ कितना है जीरो, तो v x is equal to U x और u x is equal to u cos theta, ठीक है, we x में कोई दिक्कत नहीं। अब है कि वी वाई बराबर क्या होगा, तो वी वाई स्क्वायर बराबर U square plus two A S, तो V Y square is equal to U Y के जगह U sine S, U sine theta का स्क्वायर प्लस टू ए वाई के जगह माइनस जी और एस वाई के जगह क्या रख देंगे, ये था ना एस एक्स और ये बताए थे ना, ये हो गया एस वाई और एस वाई के जगह माइनस एच नॉट। तो इस प्रकार से वी वाई स्क्वायर बराबर कितना आ गया, U sine theta square plus two G H naught हो जाएगा। तो वी वाई भी आ जाएगा, अंडर रूट कर देंगे तब। इसका आंसर भी याद कर लो पहले, आंसर, इसका आंसर को ध्यान में रखना है, बाद में बताता हूँ, एक ही बार याद कर लोगे बाद में।
तो अब अगर वेलोसिटी की बात आएगी तो v बराबर क्या होगा, v x i plus v y j होगा। V का मैग्नीट्यूड यानी स्पीड के बारे में बात कर रहे थे, v का मैग्नीट्यूड क्या होगा, v x square plus v y square का अंडर रूट। V x के जगह क्या रख देंगे, यहां के बारे में ये आ गया ना और ये आ गया ना, तो v x के जगह कितना रख देंगे, u cos theta का स्क्वायर। अब v y square के जगह कितना रख देंगे, ये पूरे रख देता हूं, u s, u sin theta का स्क्वायर, u sin theta का स्क्वायर, अब plus two G H naught, plus two G H naught. तो कुल मिला के क्या आया, देखो यहां से देखो you square है, cos square theta plus sine square theta, यहां क्या बच गया, टू जी एच नॉट बच गया और ये रूट में आ गया। तो इस प्रकार से v is equal to कितना होगा, इसको हम इसी को लिख रहे हैं v, तो v is equal to कितना हो जाएगा, ये तो कितना हो जाएगा रे, ये तो क्लियर है कितना है, ये तो हमारा वन है। तो यहाँ कितना आया, u square plus two G H naught. इसको रखना है याद हमेशा हमेशा के लिए। याद कैसे रखोगे, ऊपर से जब नीचे फेंकेंगे बॉडी को, ऊपर से जब नीचे बॉडी को फेंकेंगे तो स्पीड घट जाता है कि बढ़ जाता है, बढ़ जाता है, यानी ऊपर से नीचे फेंकेंगे तो स्पीड बढ़ जाएगा। पहला बात ये याद रखना है। दूसरा बात ये याद रखना है कि देखो एंगल से इंडिपेंडेंट ये जो है ना, ये क्या है, it is independent of angle. कैसे, it is independent of angle of projection. अरे इसमें कोई एंगल है, थीटा वीटा है नहीं ना, तो इसका मतलब कितना एंगल पर फेंके उस बात से इस स्पीड को क्या लेना देना, जब एंगल है ही नहीं, जब एंगल ही नहीं है तो उस पर डिपेंड तो करेगा नहीं, तो एंगल से इंडिपेंडेंट है। इसका मतलब हुआ कि you speed से चाहे तुम 30 डिग्री पर फेंको, चाहे 40 डिग्री पर फेंको, चाहे 50 डिग्री पर फेंको, चाहे 70 डिग्री पर फेंको, कितना भी एंगल पर फेंकोगे तो आंसर तो यही ना आएगा। तो याद रखना, ऊपर से नीचे फेंकेंगे तो स्पीड क्या होगा, बढ़ेगा, और वो हो जाएगा वी स्क्वायर बराबर U square plus two G H naught के बराबर। और तुमको पता था ना, वो शुरू वाला केस में नीचे से ऊपर फेंकते थे, नीचे से ऊपर तो स्पीड घट जाता था, तो एच ऊंचाई पर जाने पर v बराबर होता था U square minus two G H. याद हो गया बढ़िया से। इसका क्या मतलब हुआ, स्पीड से इंडिपेंडेंट है, स्पीड एंगल से इंडिपेंडेंट है, थीटा से इंडिपेंडेंट, इसका क्या मतलब हुआ, तो एक एग्जाम्पल से समझा देता हूं, ठीक है। ट्रिक लो, देखो शानदार ट्रिक है ये। स्पीड एंगल से इंडिपेंडेंट का क्या मतलब, वो देखो। मान लेते हैं ये हाइट एच है और इस हाइट से बॉडी को सबसे पहले ऐसे फेंका गया, ऐसे, तो ऐसे फेंका गया थीटा एंगल पर, और वो थीटा बराबर मान लेते हैं 60 डिग्री था ऊपर के तरफ। तो यहाँ का स्पीड कितना होगा, इसको हम मान लेते हैं ए, तो ए का स्पीड कितना होगा बताना है, ठीक। दूसरा है, मान लेते हैं इसको ऐसे फेंका गया, ऐसे you speed से, तो जब ये ग्राउंड पर पहुंच जाएगा, ग्राउंड पर, तो ग्राउंड पर पहुंचने का स्पीड इसको बी नंबर मान लेते हैं, तो इसको बोलेंगे वी बी। बहुत बहुत शानदार ट्रिक है, याद रखना इसको। ऐसे फेंके तो उसका ग्राउंड पर पहुंचने पर स्पीड हुआ वी ए, अब ऐसे फेंके तो ग्राउंड पर पहुंचने का स्पीड हुआ वी बी, ठीक है। और अगर ऐसे फेंके ऐसे, तो ऐसे फेंके तो ग्राउंड पर पहुंचने का स्पीड हुआ मान लेते हैं वी सी, सी नंबर है। और अगर इसको ऐसे फेंकते ऐसे ऐसे ऐसे, नीचे के तरफ एंगल मान लेते हैं 60 डिग्री कर देते हैं, तो ऐसे गिरता ग्राउंड पर, तो इसका स्पीड होगा सी के बाद डी, वी डी। तो डिफरेंट डिफरेंट एंगल पर फेंके, इसी में 60 डिग्री और न-, 70 डिग्री भी कर सकते थे। तो बताना है कि सबसे ज्यादा स्पीड कौन सा होगा, सबसे ज्यादा स्पीड कौन सा होगा। सबको you speed से ही फेंके हैं, तो, तो अभी बताए थे ना, क्या बताए थे, दिमाग लगाओ, सबसे ज्यादा स्पीड कौन सा होगा। यस, समझ में आ गया, समझ में आ गया। क्या समझ में आ गया कि सबका स्पीड बराबर होगा, क्योंकि सबने एच हाइट नीचे ट्रेवल किया है, एच हाइट नीचे। तो बोले थे ना एंगल से इंडिपेंडेंट है, मतलब ये एंगल थीटा बराबर 60 डिग्री हो, चाहे थीटा बराबर हॉरिजॉन्टल से जीरो हो, चाहे नीचे फेंके, चाहे कैसे फेंके, या ऐसे भी फेंकते तो क्या आंसर आता, ऐसे ऐसे फेंक देते, मान लेते ये ऐसे फेंक देते और ऐसे करके ऐसे आता ग्राउंड पर, तो फिर इसका भी स्पीड होता, डी के बाद ई रख देते हैं, वी ई हो जाता, तो ये भी वी ई भी बराबर हो जाता, और सबका आंसर क्या होता, यू स्क्वायर अब प्लस टू जी एच, ऊपर से नीचे आएगा तो प्लस कर देना, एच के जगह कैपिटल एच। फंडा क्लियर बा? Very good. इसका मतलब हुआ किसी भी एंगल पर फेंको, स्पीड अगर एच हाइट नीचे आएगा तो सबका सेम रहेगा। ये तो डायरेक्ट जानते थे ना, वी स्क्वायर बराबर यू स्क्वायर और प्लस टू जी, ये तो डायरेक्ट हो रहा था। तो इस तरह का फंडा क्लियर हो गया कि डिफरेंट डिफरेंट एंगल पर सेम स्पीड यू से फेंकेंगे तो सेम हाइट एच नीचे जाने पर स्पीड सबका सेम रह जाएगा। फंडा क्लियर? बढ़िया से, एकदम मस्त, वेरी गुड। नेक्स्ट देखते हैं, ये वाला भी समझ ही लेते हैं कि अगर बॉडी को नीचे फेंकते, नीचे यू स्पीड से, तो क्या होता। इसको एक्स एक्सिस मान लेते हैं पहले और इसको मान लेते हैं वाई एक्सिस, नीचे भी मान सकते थे, ऊपर मान लेते हैं, और ये एंगल है थीटा। तो कहानी कुछ यूं बनता, यूं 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 आता। ये हाइट एच नॉट ले लेते हैं, इसका स्पीड भी ले लेते हैं। ये तो इसके बारे में तो पता चल गया कितना स्पीड होगा। इसका स्पीड होगा U square plus two G H naught, ये स्पीड हमको पता है। तो प्रश्न है कि टाइमofflight कितना होगा, रेंज कितना होगा। रेंज तो कैसे निकालते, तो उसमें भी यही फार्मूला लगाते, एस बराबर U T plus half A T square, A T square. तो एस वाई बराबर यहाँ कितना होगा, देखो वाई एक्सिस ऊपर है ना, तो ये वाला मेरा एस एक्स हो जाएगा और ये वाला मेरा एस वाई हो जाएगा। इसको क्या बोलेंगे, एस एक्स बोलेंगे, और इसको क्या बोलेंगे, एस वाई बोलेंगे। एस एक्स मेरा रेंज कहलाएगा और एस वाई बराबर मेरा एस माइनस एच नॉट हो जाएगा। तो कुल मिला के यहां पर क्या रख देते, minus H naught. U Y के जगह क्या रख देते, यू एक्स तो इधर हो जाएगा, यू एक्स तो इधर हो जाएगा, और यू वाई तो नीचे आ जाएगा ना इस बार, यू वाई नीचे आएगा तो यू वाई के जगह रख देते कितना, ये निगेटिव आ जाएगा नहीं, क्योंकि ऊपर माने हैं प्लस, तो इसको तो माइनस मानना पड़ेगा ना। तो यहाँ लेंगे minus U T plus half और ए वाई के जगह माइनस इंटू टी। ये माइनस क्यों लिए समझ में आ रहा है, जिसको हम उप-, जो चीज ऊपर रहेगा उसको प्लस लेंगे, जो चीज नीचे होगा उसको माइनस ले लेंगे साइन कन्वेंशन के हिसाब से। समझ में आ रहा है बात? या ऐसे भी देखो ना, इनिशियल वेलोसिटी जो होगा वो हो जाएगा U X I plus U Y minus J हो जाएगा ना, तो जे का कोफिशिएंट क्या हो गया, माइनस यू वाई हो गया ना। तो इसीलिए वाई कंपोनेंट निगेटिव ले लेंगे और इसी को सॉल्व करेंगे। इसी को सॉल्व करेंगे तो जानते हो क्या आएगा, ये आएगा, ये कर लोगे ना खुद से। इसका मतलब इससे पहले जो किए थे ना, यहाँ प्लस था, इसमें माइनस आ गया, तो अंतर यही रहा कि ऊपर फेंकते तो ज़्यादा टाइम लगता, तो यहाँ प्लस होता, नीचे फेंक रहे हैं तो कम टाइम लगे, यहाँ पर माइनस ले लिए। बात बाकी सेम है। स्पीड निकालने का वही तरीका है, इतना ही स्पीड होगा। और बच गया रेंज निकालने का तरीका, तो रेंज हुआ horizontal distance, horizontal distance S बराबर U T plus half A T square, T के जगह ये लेंगे timeofflight. आंसर क्लियर है। एक क्वेश्चन है उसको बनाओगे सब फंडा क्लियर हो जाएगा, बिना सवाल बनाए फंडा क्लियर नहीं होगा। तो सवाल बना के देखते हैं। देखो ये सवाल क्या कह रहा है, कह रहा है एक बॉडी को u बराबर कितना से फेंके, twenty I plus thirty J से फेंके, थर्टी जे से फेंक दिए, और ये वाला जो हाइट है थर्टी फाइव मीटर है, ठीक। तो क्वेश्चन में बोल रहा है फाइंड एंगल ऑफ projection. अरे एंगल ऑफ projection यानी ये एंगल पूछ रहा है, इसको हम एक्स एक्सिस मान लेते हैं और इसको वाई एक्सिस मान लेते हैं, एकदम निकाल देते हैं ऊपर। इसको मान लेते हैं थीटा, तो इसका मतलब यहाँ पर ये यू एक्स हुआ, यू एक्स बराबर कितना दिया हुआ है, यू एक्स बराबर ट्वेंटी दिया हुआ है, और यू वाई बराबर कितना दिया हुआ है, थर्टी, यू वाई बराबर थर्टी दिया हुआ है। तो बोल रहे एंगल ऑफ projection क्या होगा, ये तो बहुत आसान है। देखो ये टेन थीटा बराबर कैसे निकालेंगे, tan theta is equal to, दिमाग लगाओ, यस लंब बटे आधार, यू वाई बटे यू एक्स हो जाएगा।
U Y by U X हो जाएगा। यू वाई की जगह कितना ले लेंगे, थर्टी, यू वाई की जगह लेंगे थर्टी और you x की जगह लेंगे ट्वेंटी थ्री बाय टू, यानी theta is equal to tan inverse three by two. पहला क्लियर हो गया। दूसरा बोल रहा है टाइम ऑफ फ्लाइट, क्या बोल रहा है, टाइम ऑफ फ्लाइट निकालो। तो दो तरीका है, पहला है कि याद ही कर लेना है। टाइम ऑफ फ्लाइट को कैसे याद कर लेंगे, ऐसे ऊपर जा रहा है ना, U Y plus U Y square plus two G H naught divided by G. पहला तो है कि याद कर लेना, जब याद कर लोगे तो आसान रहेगा, क्वेश्चन जल्दी जल्दी बन जाएगा। इसको याद करने में कोई परहेज नहीं करना है, ये नहीं समझना कि दिमाग भर जाएगा, दिमाग भर जाएगा ये नहीं समझना है। क्यों? क्योंकि ये तो इतना बड़ा खजाना है कि जितना डालोगे और बड़ा जगह बना लेता है, इसमें अलग तरह का स्टोरेज है ये। तो टाइम ऑफ फ्लाइट बराबर इसके हिसाब से कितना होगा, यू वाई के स्थान पर क्या रख देंगे, थर्टी, यू वाई के जगह रख देंगे थर्टी, अब प्लस यहाँ हो जाएगा थर्टी स्क्वायर, अब प्लस टू, और जी के जगह कितना रख देंगे दस, और एच नॉट के जगह कितना रख देंगे थर्टी फाइव, और यू मार देंगे रूट और डिवाइडेड बाय हो जाएगा जी, या जी की जगह रख देंगे दस। तो यहाँ हुआ थर्टी अब प्लस तीन तिया नौ सौ और पैंतीस नौ सत्तर, नौ सात सोलह सौ हुआ, सोलह सौ का रूट करेंगे तो चालीस आ जाएगा बट दस, यानी ये हो गया सात सेकेंड। ऐसे ही बनाना है, लेकिन मान लेते हैं कि चूक गए ऐसे बनाने में, दिमाग में नहीं रहा फार्मूला, तो क्या करेंगे, तो फंडा इज फंडा, हमेशा फंडा को याद रखोगे, लेकिन इसी तरीके से बनाओगे, ये भी ध्यान रखना। दूसरा तरीका मैं समझाता हूँ, एस बराबर U T plus half A T square होता है ना, मेथड नंबर टू करेंगे, मेथड नंबर टू करेंगे, एस बराबर U T plus half A T square. तो एस वाई के स्थान पर कितना रख देंगे, ये हुआ एस एक्स और ये हुआ मेरा एस वाई, यहाँ एस वाई बराबर कितना रख देंगे, माइनस थर्टी फाइव के plus thirty five, minus thirty five, तो यहाँ रख देंगे minus thirty five S Y, और यू वाई के स्थान पर रख देंगे कितना थर्टी इंटू टी और प्लस हाफ ए वाई के जगह माइनस दस इंटू टी स्क्वायर, और इसको करेंगे सॉल्व। इतना तो किया जा सकता है ना, इसको करेंगे सॉल्व और सॉल्व करने के बाद अपने आप आ जाएगा सात। तो ये वाला क्लियर हो गया, टाइम ऑफ फ्लाइट कितना होगा। अब सवाल है कि रेंज कितना होगा। रेंज मतलब एस एक्स, रेंज मतलब क्या, ये हुआ मेरा रेंज, रेंज मतलब एस एक्स, और एस एक्स मतलब फंडा रखो याद, U X into T plus half A X into T square. और हम लोग इसमें जानते हैं कि एस एक्स बराबर जीरो होता है, तो ये वाला पार्ट हो गया जीरो, और इसके जगह रख देता हूँ रेंज, और यू एक्स के जगह कितना रख देंगे, यू एक्स के जगह रख देंगे ट्वेंटी, और टाइमofflight के जगह कितना रख देंगे सात, सेवन, तो कुल मिला के कितना आ जाएगा सात दूना चौदह, एक सौ चालीस मीटर। तो ये भी क्लियर हो गया, आर बराबर कितना हो गया एक सौ चालीस मीटर आ गया। अब सवाल है स्पीड एट बी, इसमें तो तुम महारत हासिल कर चुके हो नहीं, स्पीड एट बी बराबर क्या होगा, स्पीड एट बी क्या होगा, वी बी एस बराबर U square plus two G H naught कर देंगे तो आ जाएगा। यू स्क्वायर की जगह कितना रख दे, हाँ लेकिन यू का जगह कितना रख दोगे यहाँ पर, यू स्क्वायर, यू बराबर ट्वेंटी प्लस थर्टी है ना, तो यू का मैग्नीट्यूड होगा twenty square plus thirty square. आया समझ में, यू स्क्वायर की जगह कितना रख देंगे, यू का मैग्नीट्यूड कितना होगा, समझ में आ रहा है बात, यू का मैग्नीट्यूड हो जाएगा twenty square plus thirty square, ये ना हो जाएगा मेरा यू स्क्वायर। अब प्लस टू जी और एच नोट के जगह रख देंगे थर्टी फाइव। अब ये इसका वैल्यू कितना आएगा, ये कोई मैटर वाली, ये कोई मैटर नहीं करता है, जो होगा देखा जाएगा, उस पर दिमाग नहीं लगाओगे। अब एक दो और सवाल बनाते हैं, सवाल बनाएंगे क्लियर हो जाएगा। देखो नेक्स्ट, अब प्रश्न उठता है कि इस सवाल को कैसे बनाएंगे, सवाल बनाओगे तो क्लियर होगा। देखो ध्यान से, क्वेश्चन में बोल रहा है timeofflight, तो इसको हम लोग यू है तो इसको एक्स एक्सिस मान लेते हैं और इसको मान लेते हैं Y axis. Timeofflight निकालना है तो इस सब में हमेशा यू एक्स और यू वाई पहले निकाल के रेडी कर लोगे, U X and U Y निकाल दोगे। यू एक्स बराबर कितना होगा, ten cos thirty seven degree, निकालता हूं वैल्यू। और यू वाई की जगह कितना वैल्यू जाएगा, ten sine thirty seven degree, ये हो गया यू वाई। आ, ये टेन कॉस का वैल्यू जानते हो कि नहीं, ये ट्रायंगल, ये ट्रायंगल तो तुमको पता है ना, बहुत ही फेमस है, तीन चार पाँच वाला रिलेशन, तीन के सामने थर्टी सेवन रख देना है और चार के सामने तिरपन, और ये तो नब्बे डिग्री है। तो अब देखो कॉस थर्टी सेवन का वैल्यू कितना आएगा, देखो ध्यान से, कॉस थर्टी सेवन का वैल्यू, कॉस थर्टी सेवन का वैल्यू चार बटा पाँच होगा, दस गुना चार बटा पाँच लेंगे तो पाँच दूना दस, ये एट मीटर पर सेकेंड हो जाएगा, ये एट मीटर पर सेकेंड, और ये कितना आएगा, तो टेन साइन थर्टी सेवन का वैल्यू कितना आएगा, टेन, और साइन थर्टी सेवन का वैल्यू कितना होगा, sine thirty seven three by five, three by five, ये सब याद रखना ना, सिक्स मीटर पर सेकेंड हुआ। तो यू एक्स बराबर हो गया एट और यू वाई बराबर हो गया सिक्स। सबसे पहले पूछ रहा था, इसमें नहीं दिया हुआ ना, वेलोसिटी एट सीट में दिया हुआ था ना, वेलोसिटी एट टी बराबर टू सेकेंड था, इसमें पहला था वेलोसिटी एट टी बराबर टू सेकेंड, बताओ तो क्या होगा, वेलोसिटी एट टी बराबर टू सेकेंड कैसे निकालेंगे, तो v बराबर जानते हो फार्मूला, v बराबर we x होगा i प्लस वी वाई होगा j, और we x तो हमेशा कांस्टेंट रहता है ना, we x के बारे में पता है ना, v बराबर u plus a into t होता है, और ये तो हमेशा जीरो होगा, तो we x बराबर you x हो जाएगा नहीं, और you x बराबर यहाँ कितना है, एट है, you x बराबर तो एट हो जाएगा we x बराबर। अब बच गया वी वाई बराबर कितना होगा, तो v बराबर u plus ए टी, नहीं u plus a into t, तो वी वाई बराबर कितना है, सिक्स है, सिक्स प्लस ए वाई के जगह माइनस दस इंटू टी, टी बराबर दो सेकंड कर देना, माइनस बीस में से छः गया, माइनस बीस में छः छः कितना होगा, माइनस फोर्टीन। तो वेलोसिटी एट टाइम टी बराबर क्या बोलेंगे, velocity at time t is equal to कितना, तो बोलेंगे एट आई अब प्लस या माइनस फोर्टीन जे डायरेक्ट लिख दो, माइनस फोर्टीन जे, फोर्टीन है, हाँ। तो वेलोसिटी एट टाइम टी बराबर टू सेकेंड समझ में आया। अब है टाइमऑफफ्लाइट कितना होगा, timeofflight, timeofflight कितना होगा, तो टाइमऑफफ्लाइट का फॉर्मूला अब याद है तो ठीक है, नहीं तो करोगे एस बराबर U T plus half A T square, नहीं तो क्या करोगे डायरेक्ट याद रखो यू वाई प्लस, बार बार लिख देता हूं मैं, देखो प्रैक्टिस करोगे जैसा वैसा ही याद रहेगा, प्रैक्टिस अगर इस स्टाइल में करोगे तो यही तुझको याद रहेगा, U square plus two G H naught. अरे दिमाग को जो कमांड देंगे वही लेगा ना, तो दिमाग को बोले ये याद रखो तो दिमाग इसको याद रख लेगा। तो यू वाई इक्वल टू कितना रख देंगे, six, U Y equal to हो जाएगा सिक्स, अब प्लस माइनस यहां होगा सिक्स स्क्वायर अब plus two into G into H बराबर, ये एच नहीं दिया हुआ है क्या, क्वेश्चन में एच दिया हुआ होगा, एच बराबर इलेवन मीटर है, ठीक है।
हम्म, एच बराबर इलेवन मीटर, तो यहाँ ग्यारह हो जाएगा और divided by two into G, G के जगह रख देंगे दस, तो इसको सॉल्व करेंगे तो आ जाएगा, कर लोगे सॉल्व, इलेवन बाय फाइव आएगा सेकेंड, याद कर लोगे। ग्यारह छः छः का छत्तीस, ग्यारह दो नब्बे बाईस, दो सौ बीस प्लस छत्तीस, दो सौ छप्पन, सोलह सोलह दो सौ छप्पन से सोलह छः चार बीस, सोलह छः बाईस, दो बाईस, बाईस बटा बीस यानी ग्यारह। ये टू जी नहीं होता था, जी होता है ना, जी बराबर दस होता है, तो ये इलेवन बाय फाइव आएगा आंसर, ये क्लियर है, कर लेना। रेंज कितना होगा, रेंज ये वाला कितना होगा, ये, ये आर बराबर कितना होगा, तो आर बराबर क्या होगा, U X into T, S बराबर U T plus half A T square, A बराबर तो जीरो है, तो you x बराबर कितना है, आठ है, इंटू timeofflight कितना है, ग्यारह बटा पाँच। समझ में नहीं आ रहा है क्या, आ रहा है। स्पीड एट बी, ये भी जानते हैं हम लोग, यहाँ का स्पीड कितना होगा, V square is equal to U square plus two G H naught. U square के बदले कितना रख देंगे, टेन स्क्वायर, तो ten square plus two into G into H naught, H naught के जगह थर्टी फाइव। तो इस प्रकार से सारा क्वेश्चन को सॉल्व कर लेंगे। हैं, थर्टी फाइव नहीं इलेवन है, ग्यारह, ग्यारह है, तो मजा आ रहा है, सवाल बन रहा है। Yes, next.